वेल्कम फ्रेंड मैं मन्तोस और आप देखें मेरी यूट्यूब चैनल टेक्निकल मन्तोस दे में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप UTS Apps को यूज करते हैं और आपने UTS में अपना यूजर आडियो और पासवर्ट को बना रखा लेकिन आपने अपना पासवर्ट को भूल चुके हैं तो आप किस तरह से UTS Apps में दुबारा से पासवर्ट को क्रि आप तक पहुंच सके तो चलिए फ्रेंट्स वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है UTS Apps को आपको जैसे आप उपन करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं यहां पर आ करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा तो यहां पर आपको क्या करना है यहां पर को जो फॉर्ग सब़्ाइट नंबर देखने के देड़एन चुका है जा चुका है तो यहां, पहले हम वह OTP को फिल कर लेते हैं मोटीपी आप जैसे फिल करते हैं आपका OTP validate हो जाता है तो यहां पे आपको फिर से पासवर्ड को जनरेट कर सकते हैं तो यहां पे आपको एक अब आपको यहां पर क्या करना है सब्मेट करों करते हैं तो यहां पर क्लिक करते हैं आपका यहां बन जाएगा तो इस तरह से अचेख सकते हैं है अगर आप UTS apps में अपने password को भूल चुके हैं, अपने password को याद नहीं कर पा रहे हैं, तो आप आसानी से इस वीडियो की help से password को change कर सकते हैं, तो आसा करते हैं, यह वीडियो आपको पूरी तरह समझ भाया गया, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है, तो मेरे वीडियो पे ला अच्छ तक देखने के लिए, थैंक यू